Hello Doston Namaste, welcome back to our channel. मैं हूं श्रीजा। आज की वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूं Bournvita से चॉकलेट्स किस तरह से बनाते हैं। अगर इसमें डालने वाला बटर आपके पास नहीं तो घी को किस तरह से बटर के रूप में लेके आना है और कैसे यूज़ करना है और बनाने के बाद इसको कैसे स्टोर करना है, सब इस वीडियो में बताऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ Bournvita को ली हूँ एक कप, जो भी कप ले सकते हैं। अब मैं ये Bournvita को मिक्सी जार में डालकर पीस लूँगी। पीस के इसको फाइन पाउडर बनाकर साइड रख लूँगी। ऐसे करने से chocolate बनाने वक्त हम लोग का लम्स नहीं बनते हैं। तो अब मैंने जिस कप से Bournvita ली हूँ उसी कप से आधा कप चीनी ले रही हूँ एक पैन में, और एक पाव कप पानी ले रही हूँ, मतलब चीनी डूबने तक पानी लेना है। अब इसको अच्छे से मेल्ट करना है। अब इसमें से एक तार नहीं निकलते तब तक इसको इस तरह से पाक बनाना है। इस तरह से जैसे तार निकलने लगा तो तुरंत मैंने इसमें आधा नींबू का रस इसमें डालूंगी। ज़्यादा टाइट नहीं होते हैं, जैसे हम लोग chocolate नॉर्मल वाला chocolate रहते हैं ना, तो कोको पाउडर की वैसे ही वैसे ही आ, इसका स्ट्रक्चर रहेगा। जैसे नींबू का रस डाल दिए, उसके बाद एक बार मिलाकर इसमें मैंने तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ, यानी दूध की पाउडर डाल रहे हैं। अगर आपके पास दूध की पाउडर नहीं तो आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं तीन चम्मच। अगर वो नहीं तो, और नहीं तो आपने घर में भी पीस कर डाल सकते हैं। चावल को भिगो के और उसमें से पानी निकाल कर उसको सुखा के तुरंत मिक्सी जार में डाल के पीस के उसमें से पाउडर निकलते हैं, वो पाउडर आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इसमें जो Bournvita का पाउडर पीस के रखे थे वो भी इसमें डाल दूँगी। और अगर आपको मिलाने वक्त थोड़ा दिक्कत हुआ तो थोड़ा एक दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं। ऐसे मिलाते रहेंगे तुरंत इसमें से लम्स भी मेल्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने अच्छे से मिला दिए। मिलाने के बाद इसमें मैंने दो छोटी चम्मच बटर ऐड कर रही हूँ। जो भी घर में बनी हुई है या बाहर से लाए तो जो भी बटर यूज़ कर सकते हैं आप। अगर आपके पास बटर नहीं तो क्या करना है बाद में दे दिखाऊंगी, आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा। तो इस तरह से मैंने अच्छे से मिला लिया, कहीं से भी लम्स नहीं है। अब देखिए ये अभी बिल्कुल बन चुके हैं। अब इतन-, इतना से ज़्यादा पकने का ज़रूरत नहीं है। जैसे थोड़ा गाढ़ी होती जा रही तब हम लोग इसको बंद करके थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, फिर हम लोग मोल्ड में शिफ्ट करेंगे। मेरे पास इस तरह से सिलिकॉन की मोल्ड है, आपके पास chocolate वाला मोल्ड नहीं तो कोई बात नहीं, आपने जैसे थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब आपने हाथ से भी इसको गोली तरह बनाकर आपने स्टोर कर सकते हैं। अब मैंने इस मोल्ड में डाल दूंगी, हाँ, फ्रीज़र में आधा घंटा तक रख लूँगी। अगर आपने हाथ से बनाना होते ना तो कैसे बनाना है, जैसे थोड़ा ठंडा हो जाए इस तरह से हल्का सा गर्म है। अब मैंने इसको हाथ में इस तरह से निकाल कर इस तरह से बॉल बना लूँगी।
आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने छोटी छोटी बॉल का तरह, गोली का तरह बनाकर रख लूँगी। ये फ्रिज में रखने का भी ज़रूरत नहीं पड़ते, तुरंत जमाना होते तो फ्रिज में रख सकते हैं या बाहर ही आप जमा कर रख सकते हैं। इस चॉकलेट्स को आपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं या बाहर भी रूम टेम्परेचर पे भी स्टोर कर सकते हैं। अब इसको कैसे रैप करना है, किस तरह से अब इसको स्टोर करना है वो इस वीडियो में बताऊंगी। आप जब निकालते हैं तुरंत आप में सारा एक साथ डब्बा में डालकर रख लेंगे तो पूरा का पूरा फिर से एक साथ जम जाएगा। तो इसलिए आपने सिल्वर फॉइल्स रहते हैं ना, इसका कट करके छोटे छोटे पीसेस करके इसमें रख के आपने इस तरह से रैप करके रख के तब डब्बा में डाल के बाहर ही रखिए या फ्रिज में रखिए, कहीं भी रख सकते हैं। अगर आपके पास सिल्वर फॉइल नहीं तो बटर पेपर में भी इसको रोल रोल कर सकते हैं या पन्नी को भी छोटा छोटा पीसेस करके उसमें भी रैप करके आप रख सकते हैं। जो आपके अवेलेबल हो उसमें आप रख सकते हैं। ये पॉलीथीन कवर में रखने से ख़राब हो जाएगा या अच्छा नहीं है हेल्थ के लिए, ऐसा सोचने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग गर्म नहीं रखते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर पे रखते, कोई दिक्कत नहीं है। अभी घी को किस तरह से बटर का रूप में लेके आना है वो दिखाऊंगी। अब देखिए मैंने घी को थोड़ी देर तक फ्रिज में रखे। आप नॉर्मल वाला घी भी ले सकते हैं, रूम टेम्परेचर वाला घी भी ले सकते हैं। उसमें एक आइस क्यूब डाल के अच्छे से फेंटना है इसको। खाली पाँच मिनट में आपको ये बटर का तरह बन जाता है। तो इस तरह से आपने घी को भी बटर का तरह यूज़ करके आपने बटर का जगह में घी डाल सकते हैं। ज़रूर आप भी इसको ट्राई कीजिएगा। आपको कैसे लगे वीडियो ज़रूर हमको कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस वीडियो को जिनको ज़रूरी है उनको ज़रूर शेयर कीजिए और अपना दोस्त परिवार को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। ये वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए। यदि हमारा चैनल को पहले बार देखते हुए सब्सक्राइब नहीं किया तो अब तक प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अब तक इस वीडियो को देखने के लिए
धन्यवाद।